Hello friends, welcome to my channel Indian YouTuber Reena. आज हम पुराने पजामे का रीयूज़ करेंगे। पुराने पजामे से हम शमीज़ बनाएँगे। ये देखिए, ये पुराना pajama है, गरम pajama है ये। ये हम सर्दियों में नीचे शमीज़ डालने के लिए बनाएँगे। इसे सबसे पहले हम पजामे को जो नीचे से पोंचा होता है, वो फोल्ड होता है जो नीचे से, उसे कट कर लेंगे। अब हम यहाँ से शमीज़ की लंबाई ले लेंगे। लंबाई आप जितना चाहें रख सकते हैं। मैं यहाँ से ले रही हूँ ट्वेंटी फोर इंच। जितनी आपकी लंबाई हो उससे टू इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए। मेरी ट्वेंटी टू है तो मैं ट्वेंटी फोर ले रही हूँ। यहाँ से हम ट्वेंटी फोर इंच पर निशान लगा लेंगे और इसे यहाँ से कट करेंगे। अब कट करने के बाद अब हम जहाँ से हमारे ये देखिए चौड़ाई कम है, यहाँ से हम ऊपर से तीरे का निशान लगाएँगे। तीरा यहाँ से हम ले लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। नीचे भी हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा लेंगे और अब हम ऊपर से नीचे तक आर्म होल का निशान लगाएँगे। यहाँ से हम सेवन इंच पर निशान लगाएँगे और इसे यहाँ से ये देखिए लाइन लगाकर इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे और अब हम बीच में आर्म होल की गोलाई कर देंगे। अब हम यहाँ से चेस्ट का निशान लगाएँगे। यहाँ से आपकी जितनी हो उसका फोर्थ भाग ले लीजिए। यहाँ मैं नाइन इंच पर निशान लगा रही हूँ। अब हम नीचे से हिप का निशान लगाएँगे। हिप भी हम फोर्थ भाग पर निशान लगा लेंगे। यहाँ से मैं टेन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा रही हूँ। यहाँ से हम कमर का निशान लगा लेंगे और अब हम इन तीनों निशान को आपस में मिला लेंगे। ये हमने मिला लिया। अब हम यहाँ से ये देखिए जहाँ हमने निशान लगाया है वहाँ से कट कर लेंगे। सबसे पहले हमने आर्म होल को कट कर लिया। अब हम यहाँ से थोड़ा थोड़ा मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा लेते हुए निशान लगा लेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे। नीचे से हमारी हिप ज़्यादा है इसलिए मैंने ये चौड़ाई वाले पार्ट को नीचे की तरफ रखा है। यहाँ से अब हम ऊपर की तरफ से गले का निशान लगाएंगे। यहाँ मैं गले की चौड़ाई ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच। आप जितनी रखना चाहें रख सकते हैं। अब हम लंबाई ले लेंगे गले की, मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। यहाँ से नीचे से भी टू पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा के एक बॉक्स बना लेंगे और गले की गोलाई दे देंगे। इसे हम कट कर लेंगे।
अब यहाँ आपको जितनी स्टेप की चौड़ाई रखनी हो, उसमें दोनों तरफ़ से सिलाई के लिए फोल्ड करते हुए, मार्जिन रखते हुए बाकी हम कट कर देंगे। यहाँ मैं टू इंच ले रही हूँ। टू इंच से दोनों तरफ़ फोल्ड होगा, बाकी हम यहाँ से कट कर देंगे इसे। ये देखिए, ये हमारी शमीज की कटिंग हो गई है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। अब हम इसे पहले, ये देखिए, एक पार्ट लेंगे, इस तरह से सीधा रखेंगे और अब हम दूसरे पार्ट को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। अंदर की तरफ़ हमारे दोनों सीधे पार्ट होने चाहिए। अब हम दोनों तीरों को आपस में मिलाते हुए यहाँ से दोनों तीरे स्टिच करेंगे। ये तीरे हमने स्टिच कर लिए। अब हम गले को पहले यहाँ से ये देखिए फोल्ड करेंगे। दो बार फोल्ड करना है हमने और पूरे गले को इसी तरह से दो बार फोल्ड करते हुए पूरे गले पर सिलाई लगाएँगे। ये देखिए गला हमने स्टिच कर लिया है। अब हम आर्म होल स्टिच करेंगे। यहाँ से भी हमने इस तरह से दो बार फोल्ड करना है और पूरे आर्म होल पर सिलाई लगा लेनी है।
एक हार्मोल हमारा स्टिच हो गया है। अब हम दूसरा भी इसी तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। ये दोनों हमने स्टिच कर लिए। अब हम इसे ये देखिए बराबर आपस में दोनों पार्ट को मिलाते हुए इस तरह से रखेंगे और साइड में सिलाई लगाएँगे। ये स्टेप हमारे देखिए इतने चौड़े बने हैं। अगर आपने चौड़े रखने हैं तो आप इसे चौड़ाई में ज़्यादा रख सकते हैं, कम रखने हैं तो कम भी रख सकते हैं। यहाँ से अब हम साइड से सिलाई लगा लेंगे नीचे तक। दूसरी तरफ़ से भी इसी तरह से थोड़ा थोड़ा सिलाई में देते हुए सिलाई लगाएँगे। दोनों तरफ़ हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसे नीचे से फोल्ड करेंगे। नीचे से देखिए इस तरह से दो बार फोल्ड करना है हमने और इस पर पूरे पर सिलाई लगानी है। ये हमने नीचे से ये देखिए फोल्ड कर लिया है पूरा। ये हमारी शमीज बनकर तैयार है। झटपट बन जाती है ये और बनाने में भी बिल्कुल आसान है। आपके पुराने पजामे का भी रीयूज़ हो गया। ये हमारे, ये देखिए काम आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से हमारी ये बनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना।